मानो कि तुम्हारे पास कोई domain expansion भी नहीं है लेकिन तुम्हारी बोरी किस्मत की वजा से तुम्हारा सामना जोगों से हो जाता है और वो तुम पे domain expansion यूज़ करता है तो अब सवाल यह है कि क्या तुम कुद को बचा सकते हो या नहीं और इसका आंसर जानने से पहले तुम्हें ये समझना होगा कि हर एक domain एक sure hit attack के साथ आती है जिसे तुम बच तो नहीं सकते हैं लेकिन कुछ anti domain techniques जैसे new shadow style simple domain या फिर falling blossom emotion को यूज कर सकते हो domain के sure hit attack को negate करने में लेकिन जब तक तुम अपने opponent को हरा नहीं देते हैं तुम कभी बहार निकल ही नहीं पाऊगे अब तुम लोग के लिए भी मेरे पास एक सवाल है आकि किसका domain expansion तुम्हें सबसे ज़्यादा पसंद है कोमेंट करके ज़रूर बताना